कि शुप्रबाद बच्चों आज की व्याकरण की सब्सक्राइब ऑनलाइन कर्षा में इस्टेंडर फिफ्थ के बच्चों का स्वागत है बच्चों आज हम एक बात फिर से अपने व्याकरण बुक के पाठ 19 में से यानि 19 में से एक ऐसा भी से निकाल कर लाई है जो बोल्चाल की भाषा में भी आपको बहुत बार संशय हो जाता है कि यह एक जैसा तो है तो आज यह एक समान सुनने वाली सीजें जो होती है और लिखने में भी थोड़ा सा अंतर आता है और उनके तो हाँ टॉपिक हुआ है पाठ उन्ने समरुपी विन्नाथक शब्द या यूँ कहें सूती सम विन्नाथक शब्द अग समरुपी विन्नाथक शब्द बोलिये या सूती सम विन्नाथक शब्द बोलिये दोनों का मतलद एक ही ही उता है इसे कि डोमाने इंद love सम अंधिया है रहा है लाइन फार दिकता साव रहा हे शहाद को लुदर माने अल्ग अब आता है सम में देखी लिया सुनती माने होता है सुनना शब्द माने चाहते हैं एक वर्ड तो इस क्या लिख लखाने का सुनना एक समान सुनने वालों का अलब अर्थ तो हम इसकी परभाशा कैसे बना लेते हैं कि जो शब्द सुनने में एक जैसे लखते हैं कितु उनके अर्थ में नता होती है यानि वह सुनने में जो एक जैसे लखते हैं लेकिर उनका मतलब निकाना रहता है तो वह अलब अलब अर्थ देते हैं दूसरे शब्दों में हम ऐसे भी कह सकते हैं कि कुछ शब्द ऐसे होते हुँ जिनमें स्वर्द, मात्रा और व्यंजन स्वर्द, मात्रा अत्वा व्यंजन में थोड़ असान कर बचा है ये गोल चार्दी लगवद एक जैसे हुए और यंचों इसके अर्थ में भिन्दता होती है ये ही सुरूती सम्धिन नार्थ शब्द कहलाते है अब देखिये ना जिसे ना जी और कुछ बच्चे रव का उच्चारण भी रही करते हैं ये सबसी बड़ी समश्य है ये कारण होता है कि जब बच्चे तुतला करके साफ बोलना सीखते हैं उस समय जिन शब्दों को वो सही से नहीं बोल पाते हैं तो अम लोग उस पार से ध्यान नहीं देते हैं विशा के लिए बच्चा एक शब्द को या एक वर्ड को गलत बोलने में जाता है यह उसी का प्रेखाँ तो जैसे इनी शब्द आता है हमारा नारी नारी माने होता है इस्त्री और नाडी ड़क्टे निचे बिंदी और दिंदी का वो हुआ नारी नारी माने होता है नब्स होता है तो देखते हैं नबस देखके वह बताते हैं कि हमारे है नहीं के गोल्ले नाडी-खिविप तो उन्हें समझ में नहीं आएगा कि दोनों को आर्थ क्या है प्रकिन नारी-खिकया है इसका इसका अर्थ केसे हो गया तो पहला सुधार हमें जो करना है वह हमारा उचार है हमारा उचार है यह गलत है तो हम कभी उस अर्थ को क्लियर नहीं कर पाएंगे कि दोनों अर्थों में दोनों शफ्टों के अर्थों में भी लगता है और दूसरा हमें डोनों का मीनिन मानूरा ना चाहिए दोनों का अक्ठ बार्न माना चाहिए जो लगते हैं उससे सुने है पर जलो ररा कोड़ा होते हैं हुं इसमें जाकि दोनुबह है कि , कि अधरिन जासर है पूंट्रिक मेंजल दिया है तो जब ढम लिए जाता है तो एक नया बेंजन बन जाता है जो अतरीक्त कहलाता एक्स्ट्रावादा छीज जो कभी कभी ही उप्योग में आता है जिसे ड्षब ड्षब नीचे बिंडू लग जाता है और आप जब चछा जज़ना टॉट फोट दॉट बढ़ते हैं तो वर्ग में जवाब करते हैं तो उसके लिचे बिंदू नहीं रहता है लेकिन जब अत्रिक्त शब्द बनता है वर्ण बनता है तब उसके लिचे बिंदू बनता है धंग त उसके निचे बिंदू लगता है तो उसके लिचे बिंदू नहीं लगता जैसे चड़ अब पहले चॉल लग गया उसके बार अब यहां क्या है धर के निचे बिंदू लेकिन जब हम लोग लिखते हैं धर कड़ तो अधर से ही चड़ हो तो उसके निचे बिंदू नहीं होता है बच्चे छोटी-छोटी सी चीजें आप यदि दिमाग में रखोगे औ और व्यात्रंटक आपको इतना ज्या धियल हो जाएगा कि आपकी जंब लिखावट होगी आप डेस्ट्रेचर लिखो गे ऑप कुछ भिलिखो गे तो आपके मिस्टिक नहीं होरे हैं घलत नहीं लिखोगे और उसे से फिर उच्चारन ये जिवाब सही करओगे ताप सही ह कि लिखो इसकी आप जो कुछ पोह हिंदियों या हिंग्री शुक जो भी हो इसमें आप उच्छान का श्याल कहले करें तो यह मैं आपको प्रिश्यों कहलती हूं सुटी सम्विन्नाता सब जो सुनने में एक दैसे लगते हैं लेकिन उनके अर्थों में भिन्नता होती है लिखने में भी उनका स्वाथ उनकी मात्रा और उनके व्यंजल में थोड़ा सा फ़रा करता है अब हो सकता है किसी में छोती ही लगी किसी में बढ़ी ही लेकिन है तो यह की मात्रा देखे में दुसरा शक्तित होते हूं कि काली इंट काली अब इसमें दिल्गी काल है अग्य रहे जो जो लगा के कली और जब हर्शिकार है तो हम बोलते हैं कली उसे लाइटली बोलते हैं बहुत हलके से बोलते हैं और बड़ी की मातरा जहां भी दिल्ग हो जाता है तो आप उसके तोड़ा सा जोर लगा दो तो अपने उच्छान से समझ में आ जाता है कली कली तब आप इसके अर्थों को पकड़ सकते हैं अब क्या मता है कली पूल चाहिए उसके साथ जो कली नहीं बढ़ बड जिसको कहते हैं कली तो फूल फूल खिलता नहीं है वही कली कलाता है यह थोड़ा साथ खिल जाता है अधर खिला फूल अज खिला फूर इस कली का मतलब हुआ अज खिला फूर और इस कली का मतलब हुआ कली यूग कली का मतलब हुआ कली यूग यूग का आद्म होता है यह कौन सा यूग है कली अब देखिए बोलने में एक ही देशा लगा है कली देखिए इनकी मात्रा में इनकी लिखावट में सिर्फ मात्रा कर हेर दिर्गी और हर्शु का फेर और कुछ नहीं है कि इसी तरह से अनील और अनल अनिल में लिखने लिक ही मात्रा लगाँ तो बढ़े हवा अनल जरुने मात्रा हटा आधी तो बनगे आब अब देखें दोनों के अर्थ में कितनी विन्नता है जब आप लिखते हो लिखते से मांत्रा छुट गी आप इस संटेंस का आपने जो वाकी बनाया तो अर्थ ही बना गया तो एक मांत्रा की चर्श करवें आपका पुरा पाक्य गलत हो जाता है आपके हवा हवा चल रही है हवा बह रही है हवा चलती थी तो अनिल अनिल बह रही है तो आपने अनिल में एक ही मात्रा निल गए अनल लिख लिया तो आग बह रही है अनल तो आग यह बहने लगी तो लोगों को भसने कर दी इसलिए हमने अपने चारण पर अपनी मात्राओं पर बहुत जवर्दर से पकड़ रखनी है इनका अभ्यास करना है उसके बाद हम लोग बहुत अच्छे से हिंडी को पड़ पाएंगे हिंदी हो या इंगलीश हो कोई भी सब्जेक्ट वो सबसे पहले हमें उसके उच्छारों के ध्यान देना होता है उसके बाद लिखा मात्र माँ ग्यान आप सना का ग्यान कर लेते हैं उसके बादkach सही काम करने लगते हैं उसी तरह उसी में है और को हमेशा आप रोगो यह कहती हो हुए इस पर जितने गोते खाओगे उत्ने सुनार्य की बेलें तो ठीक है आप समझ गए होंगे सुर्टी सम्धिनांत्रक्षब आप इसे पढ़िए बार बार पढ़िए और समझ गेए और कुछ नए शब्दों का कलेक्शन कीजिए जो सुनने में इसे लगते हो लेकिन उनका अर्थ अलग-अलग उताओ आज के लिए इतना ही धन्यवाद